साथियों नमस्कार, आज हम बात करेंगे भाई Saudi Arabia से रिलेटेड। हालांकि सऊदी का तो एक एग्जाम्पल है, क्योंकि एग्जाम्पल एविडेंस के तौर पे आया है, इंडियन एम्बेसी रियाद ने डाला है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। बाकी ये न्यूज़ हर कंट्री पे लागू होती है, क्योंकि आपको पता है कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत सारी कंट्रीज़ ने इंडिया की फ़्लाइटें अभी सिस्टम क्लोज है, आपको पता है, जिसमें Saudi Arabia और कुवैत। और मैं बता दूं जहां पे मैटर मतलब एक तरह से पाबंदी ज़्यादा होती है, समझ सकते हैं, वीज़ा की पाबंदी, टिकट की पाबंदी, फ़्लाइट की पाबंदी, वहाँ पे करप्शन बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि लोगों की मजबूरी हो जाती है उन कंट्रीज़ में जाना। बहुत सारे लोग जो छुट्टी आए थे, जिनका अकामा कैंसिल, वीज़ा कैंसिल, ठीक है, जॉब से रिलेटेड जाना, वीज़ा एक्सपायर वगैरह वगैरह वगैरह, तो वो कहीं ना कहीं फिर कहीं ना कहीं कोशिश करते हैं कि यार अपने को ऐसा बंदा मिल जाए जो अपने को सऊदी पहुंचा दे, जो कुवैत पहुंचा दे, जो उस कंट्री पहुंचा दे। तो वहाँ पे फिर क्या होता है कि जो शातिर दिमाग वाले, जो चीटिंग करने वाले बंदे होते हैं, जिनका टारगेट होता है कि इस तरह से हम करेंगे तो हमारे पास इतना सा पैसा आएगा, नंबर स्विच ऑफ, पैसा कमा के फुर ऐसा हो जाता है। इंडियन एम्बेसी ने एविडेंस के तौर पे डाला है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये बात इंडियन एम्बेसी के पास पहुंच गई। मैं बता दूं, इसमें साफ साफ हिंदी में भी लिखा है, मैं ऐड कर दूंगा, आप साथ में देख सकते हैं। रियाद इंडीज एक्चुअल में होता क्या है, देखिए जो गलत करता है ना वो कहीं ना कहीं बात पहुंच जाती है। इंडियन एम्बेसी के बाद पास ये बात पहुंची है कि इस मेल आईडी से, देखिए Twitter handle same Indian embassy जैसा, email ID same Indian embassy जैसी, ठीक है, इन पे ये नकली बनते हैं। आपको पता है सोशल मीडिया पे तो यार सबसे ज़्यादा मैं तो कहूँ फर्जी फर्जी भरे पड़े हैं। अच्छा हुआ इंडिया में ये ऐप बंद हो गए, वरना तो पता नहीं लोग कितने बर्बाद होते। अब शॉर्ट बचे हैं, ट्विटर बचा है, फेसबुक बचा है, यूट्यूब बचा है, इसमें भी लोग फर्जीवाड़ा करते हैं। इसमें इंडियन एम्बेसी रियाद के नाम से ईमेल आईडी, इंडियन एम्बेसी रियाद के नाम से ट्विटर हैंडल, तो लोग क्या करते हैं वहाँ पे जाते हैं, सर जी इंडिया से हैदराबाद से टिकट सऊदी के लिए, राजस्थान से टिकट सऊदी के लिए कब बनेगी। हालांकि ओरिजिनल अकाउंट पे आप मैसेज करोगे तो वहाँ से रिप्लाई आएगा, जैसा भी होगा रिप्लाई आ जाएगा। लेकिन ये जो फेक हैं, इस पे अगर आपने गलती से आप इनसे रिप्लाई लोगे तो आपकी ईमेल आईडी आप उनको कांटेक्ट में डालोगे, नंबर कांटेक्ट में डालोगे तो उनके पास पहुंच जाता है। फिर वो क्या करते हैं, ये पहुंच जाता तो ये आपसे कांटेक्ट करते हैं कि आप एक काम करें, इंडियन एम्बेसी से हम बात कर रहे हैं, आप इतना पैसा हमारे अकाउंट में डाल दीजिए, हम आपकी टिकट बना देते हैं। ये शॉर्ट टिकट है, ये बिल्कुल ये ऑफलाइन टिकटें हैं, ये चार्टर फ्लाइट की टिकटें हैं, ये इंपॉर्टेंट जो आदमी है उनको लाने के लिए फ़्लाइटें एक्टिव हैं जिसमें आपका नंबर आ सकता है, आप इतना पैसा दे दीजिए। और लोगों के माइंड में वाह यार इंडियन एम्बेसी हमारी हेल्प कर रही है, तो वो बंदे फिर पैसा दे देते हैं किसी न किसी तरीके से। तो इस तरह से फिर वो पैसा इकट्ठा करके फुर फुर हो जाते हैं, पता ही नहीं लगता। ये एग्जाम्पल इंडियन एम्बेसी ने बोला कि हमारी तरफ से ऐसा कोई अलाउंस नहीं किया जाता कि हम आपको टिकट बना देंगे, आप हमें इतना पैसा दे दीजिए। हमारी ईमेल आईडी ये है जो इसमें स्क्रीनशॉट पे आप देख सकते हैं। ओरिजिनल ईमेल आईडी इंडियन एम्बेसी की अलग है, फर्जी में देखिए नाम, ये सोशल मीडिया का एक अच्छा काम ये है कि जिस नाम से अकाउंट बन गया ASHOK LLB, ठीक है, तो उस नाम से दूसरा अकाउंट नहीं बनेगा, उसमें कुछ न कुछ चाहे जीरो परसेंट भी उसमें चेंजिंग करनी पड़ेगी, तब जाके वो अकाउंट दूसरा बनेगा। और उसका हम लोग क्या करते हैं, ध्यान ही नहीं देते। सच्चाई की बात यह कि हमें पता ही नहीं लगता यार क्या हो रहा है। हमारे तो जब पता लगता है ना कि पैसे गए तब पसीना इधर से निकलता है, तब ओ हम तो बर्बाद हो गए, क्या करें अब। तब होना क्या भाई, चिड़िया चुग गई खेत, अब पछताए क्या हो, तो वो हमारे राजस्थानी में कुआ होता है, वो होने वाला है। तो इन चीज़ों को आप पहले से इंडियन एम्बेसी ने भी ये मैसेज इसीलिए डाला है ट्विटर हैंडल पे कि हमारी ईमेल आईडी ये है, ट्विटर हैंडल ये है, फेसबुक आईडी ये है, यानी जितने भी उनके सोशल हैंडल हैं वो नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह सब इसमें दिए गए हैं। तो थोड़ा सा ये तो एक एग्जांपल है, बाकी ये कहीं भी किसी भी कंट्री का हो सकता है यार। जहाँ पे फ्लाइटें नहीं जा रही हैं उस कंट्री का ज़्यादा होगा। अब दुबई का क्या होगा भाई, दुबई की तो फ्लाइटें जितना मर्जी ले लो, पड़ोस से ले लो ना, अपने पड़ोस में शॉप वाला है या एजेंसी वाला, उससे हम टिकट ले लेंगे तो वहाँ तक पहुँचने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। हम तो तब पहुँचते हैं ना जब उस देश की, जैसे कुवैत का, सऊदी के सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है गल्फ कंट्रीज में हम बात करें तो, तो वो लोग फिर कभी ना, उनकी भी गलती नहीं होती, वो जोड़ तोड़ की कोशिश करते हैं, फिर उनको ठगी का सामना करना पड़ सकता है। तो इन चीज़ों से बचना है। अगर आपसे कोई चला के कॉल करता है कि सर आपका, आपने इंडियन एम्बेसी पे मैसेज किया था, हम वहाँ पे हाई कमिश्नर से बोल रहे हैं, आपकी हम टिकट बनाते हैं, आप इतना पैसा इस अकाउंट में डाल दीजिए, तो भाई आप देख लें आपको क्या आपके साथ होने वाला है। इन चीज़ों से आपको बचना है, चाहे कोई कंट्री हो, चला के कोई फ़ोन करता है हंड्रेड परसेंट फेक और गलत है, क्योंकि चला के फ़ोन तो भाई कोई भी नहीं करता, टिकट वाला तो कोई करता ही नहीं है, चला के फ़ोन तो कौन करेगा यार, किसको जरूरत है, आपको जरूरत है आप करिए, उनको कमीशन मिलता है, इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो चला चला के फ़ोन करे, हाँ जी सर जी टिकट बनवा लो सऊदी का, कोई नहीं करेगा। ऐसे भाई, ऐसे अगर बोलने लगे तो कोई करवाता है तो, तो भी नहीं करवाएगा। तो इन चीज़ों से थोड़ा सा बचें, ध्यान रखें। बाकी वंदे भारत सेवन स्टार्ट हो चुका है, उसकी लिस्ट के मैं वीडियो अलग से डाल दूंगा, तो आप देख सकते हैं कैसे क्या है। सऊदी की अभी जो वंदे भारत सेवन आया है, टोटल फ्लाइटें भैया केरला मिशन है अभी तो, तो हो सकता है उसमें ऐड फ्लाइटें हो जाए, ऐड तो फ्लाइट करनी पड़ेगी सरकार को, जाएंगे क्या, और भी तो स्टेट है ना, वहाँ के बंदे ज़्यादा हैं, तो वो धीरे धीरे हो जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बाकी और अपडेट जैसी आती है हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।